File zero one A computer. आज का युग कंप्यूटर का युग है। आज जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में कंप्यूटर का समावेश है। बृहत पैमाने पर गणना करने वाले इलेक्ट्रॉनिक संयंत्र को संगणक अथवा कंप्यूटर कहते हैं। अर्थात कंप्यूटर वो युक्ति है जिसके द्वारा स्वचालित रूप से विविध प्रकार के आंकड़ों को संसाधित एवं संचयित किया जाता है। वर्तमान स्वरूप का पहला कंप्यूटर मार्क माइनस वन था, जो उन्नीस ईस्वी में बना था। कंप्यूटर के कार्य। कंप्यूटर के प्रमुख तकनीकी कार्य चार प्रकार के होते हैं। एक, आंकड़ों का संकलन या निवेशन। दो, आंकड़ों का संचयन। तीन, आंकड़ों का संसाधन। और चार, आंकड़ों या प्राप्त जानकारी का निर्गमन या पुनर्निर्गमन। आंकड़े लिखित, मुद्रित, श्रव्य, द्रव्य, रेखांकित या यांत्रिक चेष्टाओं के रूप में हो सकते हैं। हार्डवेयर। कंप्यूटर और उससे संलग्न सभी यंत्रों और उपकरणों को हार्डवेयर कहा जाता है। इसके अंतर्गत केंद्रीय संसाधन एकक, आंतरिक स्मृति, बाह्य स्मृति, निवेश एवं निर्गम एकक आदि आते हैं। सॉफ्टवेयर। कंप्यूटर के संचालन के लिए निर्मित प्रोग्रामों को सॉफ्टवेयर कहा जाता है। कंप्यूटर की भाषाएँ, लैंग्वेज ऑफ़ कंप्यूटर। कंप्यूटर की भाषा को इन तीन वर्गों में बांटा जा सकता है। एक, मशीनी कोड भाषा, मशीन कोड लैंग्वेज। दो, असेंबली कोड भाषा, असेंबली कोड लैंग्वेज। और तीन, उच्च स्तरीय भाषाएँ, हाई लेवल लैंग्वेज। एक, मशीनी कोड भाषा, मशीन कोड लैंग्वेज। इस भाषा में प्रत्येक आदेश के दो भाग होते हैं, आदेश कोड, ऑपरेशन कोड तथा स्थिति कोड, लोकेशन कोड। इन दोनों को ज़ीरो और वन के क्रम में समूहित कर व्यक्त किया जाता है। कंप्यूटर के आरंभिक दिनों में प्रोग्रामरों द्वारा कंप्यूटर को आदेश देने के लिए ज़ीरो तथा वन के विभिन्न क्रमों का ही प्रयोग किया जाता था। ये भाषा समयग्राही थी, जिसके कारण असेंबली एवं उच्च स्तरीय भाषाओं का प्रयोग किया जाने लगा। दो, असेंबली भाषा, असेंबली लैंग्वेज। इस भाषा में याद रखे जाने वाले लायक कोड का प्रयोग किया गया, जिसे नोमेनिक कोड कहा गया, जैसे एडिशन के लिए ए डबल डी, सब्सट्रैक्शन के लिए एस यू बी एवं जंप के लिए जे एम पी लिखा गया। परंतु इस भाषा का प्रयोग एक निश्चित संरचना वाले कंप्यूटर तक ही सीमित था, अतः इन भाषाओं को निम्न स्तरीय भाषा कहा गया। तीन, उच्च स्तरीय भाषाएँ, हाई लेवल लैंग्वेजेस। उच्च स्तरीय भाषाओं के विकास का श्रेय आईबीएम कंपनी को जाता है। फोर्ट्रन F O R T R A N नामक पहली उच्च स्तरीय भाषा का विकास इसी कंपनी के प्रयास से हुआ। इसके बाद सैकड़ों उच्च स्तरीय भाषाओं का विकास हुआ। ये भाषाएँ मनुष्य के बोलचाल और लिखने में प्रयुक्त होने वाली भाषाओं के काफी करीब हैं। कुछ उच्च स्तरीय भाषाएँ ये हैं।
एक, फोर्ट्रन। कंप्यूटर की इस भाषा का विकास आईबीएम के सौजन्य से जे डब्ल्यू बेकस ने उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में किया था। इस भाषा का विकास गणितीय सूत्रों को आसानी से और कम समय में हल करने के लिए किया गया था। दो, COBOL C O B O L. COBOL वास्तव में कॉमन बिज़नेस ओरिएंटेड लैंग्वेज का संक्षिप्त रूप है। इस भाषा का विकास व्यावसायिक हितों के लिए किया गया। इस भाषा की संक्रिया के लिए लिखे गए वाक्यों के समूह को पैराग्राफ कहते हैं। सभी पैराग्राफ मिलकर एक सेक्शन बनाते हैं और सेक्शनों से मिलकर डिवीज़न बनता है। तीन, basic B A S I C. ये अंग्रेज़ी के शब्दों beginners all purpose symbolic instruction code का संक्षिप्त रूपांतर है। इस भाषा में प्रोग्राम में निहित आदेश को किसी निश्चित भाग को निष्पादित किया जा सकता है, जबकि इससे पहले की भाषाओं में पूरे प्रोग्राम को कंप्यूटर में डालना होता था और प्रोग्राम के ठीक होने पर आगे के कार्य निष्पादित होते थे। चार, ALGOL A L G O L. ये अंग्रेज़ी के अल्गोरिदमिक लैंग्वेज का संक्षिप्त रूप है। इसका निर्माण जटिल बीजगणितीय गणनाओं के प्रयोग हेतु किया गया था। पाँच, Pascal P A S C L. ये अल्गोल का परिवर्धित रूप है। इसमें सभी चरों को परिभाषित किया गया है, जिसके कारण ये एल्गोल एवं बेसिक से भिन्न है। छह, COMAL C O M A L. ये कॉमन एल्गोरिथमिक लैंग्वेज का संक्षिप्त रूप है। इस भाषा का प्रयोग माध्यमिक स्तर के छात्रों के लिए किया जाता है। सात, लोगो एल ओ जी ओ। इस भाषा का प्रयोग छोटी उम्र के बच्चों को ग्राफिक रेखानुकृतियों की शिक्षा देने के लिए किया जाता है। आठ, Prolog P R O L O G. ये अंग्रेज़ी शब्द प्रोग्रामिंग एंड लॉजिक का संक्षिप्त रूप है। इस भाषा का विकास 1973 ईस्वी में फ्रांस में किया गया था। इसका विकास कृत्रिम बुद्धि के कार्यों के लिए किया गया है जो तार्किक प्रोग्रामिंग में सक्षम है। और नौ, Forth F O R T H. इस भाषा का आविष्कार चार्ल्स मूरे ने किया था। इसका उपयोग कंप्यूटर के सभी प्रकार के कार्यों में होता है। इन सभी उच्च स्तरीय भाषाओं में एक समानता है कि लगभग सभी में अंग्रेज़ी के वर्णों ए बी सी डी आदि एवं इंडो अरेबियन अंकों ज़ीरो वन टू थ्री आदि का प्रयोग किया जाता है। Note, pilot P I L O T, capital C C plus plus L I S P Unix U N I X एवं S N O B O L कुछ अन्य उच्च स्तरीय भाषाएँ हैं।
कंप्यूटर के विभिन्न भाग। सीपीयू ये सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का संक्षिप्त रूप है। इसे कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। रैम आरएएम ये रैंडम एसेस मेमोरी का संक्षिप्त रूप है। सामान्य भाषा में इसे कंप्यूटर की याददाश्त यानी मेमोरी कहा जाता है। रैम की गणना मेगाबाइट्स इकाई से होती है। अच्छे कंप्यूटर के लिए 32 रैम आदर्श मानी जाती है। रोम आरओएम ये रीड ओनली मेमोरी का संक्षिप्त रूप है। ये हार्डवेयर का वो भाग है जिसमें सभी सूचनाएँ स्थायी रूप से इकट्ठा होती रहती हैं और जो कंप्यूटर को प्रोग्राम संचालित करने का निर्देश देता है। मदरबोर्ड ये सर्किट बोर्ड होता है जिसमें कंप्यूटर के प्रत्येक प्लग लगाए जाते हैं। सीपीयू, रैम आदि यूनिटें मदरबोर्ड में ही संयोजित रहती हैं। हार्ड डिस्क इसमें कंप्यूटर के लिए प्रोग्रामों को स्टोर करने का कार्य होता है। वर्तमान में चार गीगाबाइट का हार्ड डिस्क आदर्श माना जाता है। फ्लॉपी डिस्क ड्राइव ये सूचनाओं को सुरक्षित करने या सूचनाओं का एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में आदान प्रदान करने में प्रयुक्त होता है। सीडी रोम सीडी रोम यानी कॉम्पैक्ट डिस्क छोटे से आकार में होते हुए भी बहुत बड़ी मात्रा में आंकड़ों एवं चित्रों को ध्वनियों के साथ संग्रहित करने में सक्षम होता है। कीबोर्ड कंप्यूटर के लेखन प्रणाली के लिए उपयोग में लाया जाने वाला उपकरण कीबोर्ड कहलाता है। सामान्यतः 101 कीबोर्ड को अच्छा माना जाता है। माउस इसकी सहायता से स्क्रीन पर कंप्यूटर के विभिन्न प्रोग्रामों को संचालित किया जाता है। मॉनिटर इस पर कंप्यूटर में निहित जानकारियों को देखा जा सकता है। वर्तमान में 15 इंच से 17 इंच के आकार वाला मॉनिटर बाज़ार में उपलब्ध है। अच्छे रंगीन मॉनिटर में दो सौ छप्पन रंग आते हैं। मॉनिटर में डॉट पिच का उपयोग होता है। डॉट पिच पर जितने कम नंबर होते हैं, स्क्रीन पर उभरने वाली छवि उतनी ही साफ़ और गहराई के लिए होती है। साउंड कार्ड ये ज़रूरी बातों और जानकारियों को सुनने के साथ साथ मल्टीमीडिया के बढ़ते प्रयोग के लिए आवश्यक है। प्रिंटर इसकी मदद से कंप्यूटर पर अंकित आंकड़ों को कागज़ पर मुद्रित किया जाता है। Dot matrix, inkjet, bubble jet और लेजर जेट प्रमुख प्रिंटर्स हैं। और कंप्यूटर वायरस। कंप्यूटर वायरस एक प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक कोड है जिसका उपयोग कंप्यूटर में समाहित सूचनाओं को समाप्त करने के लिए होता है। इसे कंप्यूटर प्रोग्राम में किसी टेलीफोन लाइन से दुर्भावनावश प्रेषित किया जा सकता है। इस कोड से गलत सूचनाएँ मिल सकती हैं। एकत्रित जानकारी नष्ट हो सकती है तथा यदि कोई कंप्यूटर किसी नेटवर्क से जुड़ा है तो इलेक्ट्रॉनिक रूप से जुड़े होने के कारण ये वायरस संपूर्ण नेटवर्क को प्रभावित कर सकता है।
फ्लॉपियों के आदान प्रदान से भी वायरस के फैलने का डर रहता है। ये महीनों, सालों तक बिना पहचाने गए ही कंप्यूटर में पड़े रह सकते हैं और उसे क्षति पहुँचा सकते हैं। इनकी रोकथाम के लिए इलेक्ट्रॉनिक सुरक्षा व्यवस्था विकसित की गई है। कुछ मुख्य कंप्यूटर वायरस है Michelangelo, Dark Avenger, Kilo, Philip, C Brain, Bloody, Change, Mungu एवं देसी। कंप्यूटर से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। कंप्यूटर का हिंदी नाम संगणक है। चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है। वॉन न्यूमैन का कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान है। आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम 1946 ईस्वी में हुई। कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति 1960 ईस्वी से आई। विश्व में सर्वाधिक कंप्यूटरों वाला देश संयुक्त राज्य अमेरिका है। इसके पश्चात क्रमशः जापान, जर्मनी, ब्रिटेन एवं फ्रांस का स्थान आता है। भारत का इस सूची में उन्नीसवां स्थान है। कंप्यूटर साक्षरता का अर्थ है कंप्यूटर क्या कर सकता है और क्या नहीं, इस बात की जानकारी होना। 2 दिसंबर कंप्यूटर साक्षरता दिवस के रूप में मनाया जाता है। भारत में नई कंप्यूटर नीति की घोषणा उन्नीस सौ चौरासी नवंबर में की गई थी। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर सिद्धार्थ है। इसका निर्माण इलेक्ट्रॉनिक कॉरपोरेशन ऑफ़ इंडिया ने किया था। भारत में प्रथम कंप्यूटर 16 अगस्त 1986 को बेंगलुरु के प्रधान डाकघर में लगाया गया था। भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर नई दिल्ली का है। भारत का प्रथम प्रदूषण रहित कंप्यूटरीकृत पेट्रोल पंप मुंबई में है। निजी क्षेत्र के अंतर्गत स्थापित होने वाला भारत का प्रथम कंप्यूटर विश्वविद्यालय राजीव गांधी कंप्यूटर विश्वविद्यालय है। भारत में प्रथम कंप्यूटर आरक्षण पद्धति नई दिल्ली में लागू की गई थी। भारत की सिलिकॉन घाटी बंगलौर में स्थित है। भारतीय जनता पार्टी भारत की पहली ऐसी पार्टी है जिसने इंटरनेट पर अपना वेबसाइट बनाया है। कंप्यूटर तीन प्रकार के होते हैं, डिजिटल, एनालॉग और हाइब्रिड। वो कंप्यूटर जो गणितीय गणना करता है, डिजिटल कंप्यूटर कहलाता है। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास जे एस किल्बी ने किया। चुंबकीय डिस्क पर आयरन ऑक्साइड की परत होती है। टिम बर्नर्स ली डब्ल्यूडब्ल्यूडब्ल्यू के आविष्कारक तथा प्रवर्तक हैं। असेंबलर असेंबली भाषा को यंत्र भाषा में परिवर्तित करता है। एक कंप्यूटर की स्मृति सामान्य तौर से किलोबाइट अथवा मेगाबाइट के रूप में व्यक्त की जाती है। एक बाइट आठ द्विआधारी अंकों का बना होता है। अनुपम भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर है।
टी थ्री ए विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर है। कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई बिट है। माइक्रो प्रोसेसर को पेंटियम ब्रांड के नाम से बाज़ार में बेचा जाता है। इंटेल का अधुनातन माइक्रो प्रोसेसर पेंटियम फोर है। वो कंप्यूटर जो आंकलन के सिद्धांत के अनुसार कार्य करता है, एनालॉग कंप्यूटर कहलाता है। एनालॉग एवं डिजिटल के संयुक्त स्वरूप को हाइब्रिड कंप्यूटर कहते हैं। मध्यम आकार के कंप्यूटर को मिनी कंप्यूटर कहते हैं। सूक्ष्मतम आकार के कंप्यूटर को माइक्रो कंप्यूटर कहते हैं। सामान्य कंप्यूटर की अपेक्षा 10 गुना तेज कार्य करने वाले बड़े कंप्यूटर को सुपर कंप्यूटर कहते हैं। एक सुपर कंप्यूटर में करीब चालीस हज़ार माइक्रो कंप्यूटर जितनी परिकलन क्षमता होती है। इसकी गति को मेगाफ्लॉप से नापा जाता है। विश्व का प्रथम super computer Cray Cray one S था, जो उन्नीस सौ उनासी में बनकर तैयार हुआ था। इसे अमेरिका के क्रे रिसर्च कंपनी ने बनाया था। बत्तीस कंप्यूटरों के बराबर कार्य कर सकने वाला डीप ब्लू कंप्यूटर एक सेकंड में शतरंज की 20 करोड़ चालें सोच सकता है। इसी सुपर कंप्यूटर ने विश्व चैंपियन गैरी कास्पारोव को पराजित किया था। विश्व के प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर का नाम एनियक है। विश्व का सबसे बड़ा कंप्यूटर नेटवर्क का नाम इंटरनेट है। याहू गूगल एवं एमएसएन इंटरनेट साइट्स हैं। इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाले प्रथम भारतीय समाचार पत्र द हिंदू है। इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाली प्रथम भारतीय पत्रिका इंडिया टुडे है। यूजनेट यूएससी एनईटी तमाम विश्वविद्यालयों को एक साथ जोड़ने की प्रणाली है। इंटरनेट सूचना की खोज करने में आर्क सबसे ज़्यादा मदद करता है। आर्क का विकास मैकगिल यूनिवर्सिटी ने किया। जब किसी नेटवर्क का इंटरनेट धारक अन्य नेटवर्क के साथ जुड़ता है तो उसे गेटवे कहते हैं। इंटरनेट से जुड़ा वो संगणक जहाँ विशेष प्रकार की सूचनाएँ उपलब्ध हों, साइट कहलाता है। पास या दूर के किसी संगणक या नेटवर्क से सूचनाएँ मॉडेम की मदद से अपने संगणक में लाने की प्रक्रिया को डाउनलोड कहते हैं। मॉडेम कंप्यूटरों को आपस में जोड़ने का उपकरण है जो टेलीफोन लाइन पर काम करता है। पास या दूर के किसी संगणक को अपने संगणक से सूचनाएँ भेजना अपलोड कहलाता है। कंप्यूटर्स की पाँच पीढ़ियाँ विकसित की गई हैं। पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में निर्वात ट्यूब प्रयुक्त होता है। आधुनिक कंप्यूटर में प्रायः सेमी कंडक्टर मेमोरी स्मरण शक्ति का कार्य करती है। कंप्यूटर बोर्ड में कुल आठ संयोजक होते हैं। एक किलोबाइट, वन के बी एक हज़ार चौबीस बाइट के तुल्य होता है। वन एम बी वन मेगाबाइट 1024 किलोबाइट के बराबर होता है। वन गीगाबाइट, वन जीबी 1024 मेगाबाइट के बराबर होता है। सूचना के आगमन एवं कार्यक्रम की खोज करने के लिए S N O B O L विशिष्ट भाषा का प्रयोग होता है। पर्सनल कंप्यूटर पर सर्वप्रथम पुस्तक टेड नेल्सन ने लिखा। कंप्यूटर पर लिखी पुस्तक सोल ऑफ़ न्यू मशीन, लेखक टैसी किडर को पुलित्जर पुरस्कार दिया गया। कंप्यूटर की प्रथम पत्रिका कंप्यूटर एंड ऑटोमेशन है। प्रथम घरेलू computer Commodore V I C upon twenty है। वैज्ञानिकों के अनुसार भारतीय भाषा संस्कृत कंप्यूटरीकृत करने के लिए सबसे आसान है। कंप्यूटर में प्रोग्राम की सूची को मेन्यू कहा जाता है। डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ है वाणिज्यिक उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना। रिकॉर्ड्स का संग्रह फ़ाइल कहलाता है। डिजिटल कंप्यूटर की कार्यपद्धति गणना और सिद्धांत पर आधारित है। विश्व का प्रथम डिजिटल कंप्यूटर यूनिवेक था। फोर्ट्रॉन प्रोग्राम हेतु विकसित की गई सर्वप्रथम भाषा है। हिंदी कमांड स्वीकार करने वाला कंप्यूटर भाषा प्रदेश है। कोबोल उच्च स्तरीय भाषा एचएलएल अंग्रेज़ी भाषा के समान है। कोबोल भाषा में सर्वाधिक उपयुक्त डॉक्यूमेंटेशन संभव है। अनुवाद प्रोग्राम जो उच्च स्तरीय भाषा का निम्न स्तरीय भाषा में अनुवाद करता है, कंपाइलर कहलाता है। बेसिक भाषा को फोर्ट्रन, एल्गोल, पास्कल आदि को सिखाने के लिए नींव का पत्थर कहा जाता है। माइक्रोप्रोसेसर चतुर्थ पीढ़ी का कंप्यूटर है। प्रोलॉग पंचम पीढ़ी के कंप्यूटर की भाषा है। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास जे एस किल्बी ने किया। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप पर सिलिकॉन की परत होती है। कंप्यूटर अशुद्धि को बग कहा जाता है। पुणे के सी डैक सी डी ए सी के वैज्ञानिक ने 28 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे को प्रति सेकंड एक खरब गणना करने की क्षमता से युक्त कंप्यूटर परम दस हज़ार का निर्माण किया। इसके विकास का मुख्य श्रेय सी डैक के कार्यकारी निदेशक डॉक्टर विजय पी भास्कर को जाता है। भारत में सर्वप्रथम नेशनल एरोनॉटिक्स लेबोरेटरीज बेंगलुरु ने फ्लो सावर नामक सुपर कंप्यूटर विकसित करने में सफलता पाई थी। कंप्यूटर पर परमाणु परीक्षणों को सब क्रिटिकल परीक्षण कहा जाता है। लेजर प्रिंटर सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर है। आईबीएम एक कंप्यूटर कंपनी है। कंप्यूटर वायरस एक मानव निर्मित डिजिटल परजीवी है जो फ़ाइल संक्रामक के नाम से जाना जाता है। वाई टू के संकट अर्थात ईयर 2000 ईयर 2000 क्राइसिस तारीखों से संबंधित कंप्यूटर की समस्या थी। वाई टू के संकट को मिलियन बग भी कहा गया। किसी कंप्यूटर या उसके हार्ड डिस्क या किसी चलते हुए कार्यक्रम या प्रोग्राम का अचानक खराब हो जाना या समाप्त हो जाना क्रैश कहलाता है।
प्रस्तुत हैं कंप्यूटर से संबंधित शब्द संक्षेप। ALU Arithmetic Logic Unit. ALGOL Algorithmic Language. ASCLL American Standard Code for Information Interchange. BASIC Beginners All-Purpose Symbolic Instruction Code. BCD Binary Coded Decimal Code. CPU Central Processing Unit. CAD Computer Aided Design. COBOL Common Business Oriented Language. CD Compact Disc. C. DOT Center for Development of Telematics. Class CLASS Computer Literacy and Studies in School. COMAL Common Algorithmic Language. DOS Disk Operating System. DTS Desktop System. DTP Desktop Publishing. E-commerce Electronic Commerce. Email Electronic Mail. ENIAC Electronic Numerical Integrator and Calculator. Fortran Formula Translation. Fax Far Away Xerox. Flops FLOPS Floating Operations per Second. HLL High Level Languages. HTML High Text Markup Language. IBM International Business Machine. IC Integrated Circuit. ISH Information Superhighway. LAN Local Area Network. LDU Liquid Display Unit. LISP List Processing. LLL Low Level Language. MICR Magnetic Ink Character Recognizer. MIPS Millions of instructions per second. MOPS Millions of operation per second. Modem Modulator Demodulator. NIC NET National Information Center Network. OMR Optical Mark Reader. PC DOS Personal Computer Disk Operating System. PROM Programmable Read Only Memory. RAM Random Access Memory. ROM Read Only Memory. RPG Report Program Generator. SNOBOL SNOBOL String Oriented Symbolic Language. VDU Visual Display Unit. VLSI Very Large Scale Integrated. WAN Wide Area Network और WWW World Wide Web. File 01 A computer समाप्त। ल्यूसेंट्स सामान्य अध्ययन में विषय छः कंप्यूटर समाप्त।